आपको लिए चलते हैं वाराणसी राजनीति के आज के विशेष अंक के लिए, और इसके लिए हम सीधा रुख करेंगे हमारे संपादक Rajkishor जी का। Over to you Rajkishor ji.
नमस्कार, मैं हूँ Rajkishor और आज आप अपना मन पसंदीदा शो राजनीति देख रहे हैं विशेष अंदाज में, विशेष जगह से, काशी में ऐतिहासिक रविदास घाट से। और आज मुद्दा भी है आपसे बेहद जुड़ा हुआ, बेहद संवेदनशील, राजनीतिक तौर पर जो कभी रह चुका है, और ये है आरक्षण। आरक्षण का ये नया शिगुफा उस समय आया है जिस समय सीएए पर भयानक कोहरा और भयानक सर्दी, उस पर पूरा देश सरगर्म है, उसी समय एक आरक्षण का बाउंसर आया, और वो भी नौकरियों में नहीं। उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री keshav prasad maurya ने आरक्षण में आरक्षण की जो मांग की है वो ठेकेदारी में मांग की है। और मांग क्या की है, वो तो सरकार है। उन्होंने कहा है कि एससी, एसटी, ओबीसी, सवर्ण, गरीब सवर्ण, सबको वो आरक्षण देंगे और ये शायद देश में पहला मौका होगा कि ठेकेदारी में आरक्षण होगा। लेकिन कैसे होगा, कैसे नहीं होगा, अभी इस पर कोई चर्चा नहीं। लेकिन ये आरक्षण कितना संवेदनशील है कि बिहार का चुनाव बीजेपी इस मुद्दे पर किस तरीके से हार चुकी, ऐसा वो मानते हैं। लेकिन खैर, अब ये इस समय आया है तो हम सुन लेते हैं कि पहले keshav prasad maurya ने क्या कहा है, उसको सुनने के बाद हम चर्चा करेंगे। यहाँ पर हमारे काफी विशेष मेहमान हैं, उन सबके साथ चर्चा करेंगे और काशी की जनता भी है।
लोक निर्माण विभाग एक बड़ा विभाग है। हम बड़ी संख्या में सड़कों का निर्माण करते हैं। 40 लाख रुपए तक के जो टेंडर होते हैं उसमें हम लोगों ने तय किया है, जल्दी ही इस व्यवस्था को नए साल में प्रयास करेंगे लागू हो जाए, कि जो हमारे अनुसूचित वर्ग के 21 प्रतिशत, अनुसूचित जनजाति के 2 प्रतिशत, पिछड़ा वर्ग के 27 प्रतिशत और सामान्य वर्ग के 10 प्रतिशत जो गरीबों को संवैधानिक दृष्टि से आरक्षण व्यवस्था है, इस प्रकार के रोजगार के जो अवसर है उसमें भी उनको हिस्सेदारी मिले, उनको अवसर मिले, वह भी मुख्य धारा में आ सके।
तो सुना आपने उप मुख्यमंत्री keshav prasad maurya को, और keshav prasad maurya ने जो कहा है उसके क्या निहितार्थ हैं, वो कितना व्यवहारिक रूप से सफल हो सकता है, उसमें कितनी सच्चाई है और उसके क्या दूरगामी परिणाम होंगे। क्योंकि जब हम दूरगामी की बात करते हैं तो काशी से बेहतरीन जगह नहीं हो सकती है, क्योंकि यहाँ पर व्यक्ति पास का नहीं देखता, बहुत दूर की सोच के चलता है। शायद इसीलिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बहुत दूर की सोच के यहाँ 2014 में चुनाव लड़ने आए थे गुजरात से, और वो दिल्ली की सत्ता तक पहुंचे। तो इस मुद्दे पर चर्चा के लिए शायद इससे बेहतर जगह नहीं हो सकती थी। हमारे साथ बेहद खास पैनल है, हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार लारी साहब हैं, अक्सर आपने इनको मेरे साथ देखा होगा और तमाम चैनल्स में आते रहते हैं। बाकी वरुण सिंह जी हैं समाजवादी पार्टी से, और हमारे साथ बीजेपी के विनय शंकर शंकर गिरी जी हैं, बीजेपी के प्रदेश मंत्री हैं आप, और हमारे साथ में विनय शंकर राय जी हैं, राष्ट्रीय संयोजक हैं किसान कांग्रेस के, और हमारे साथ विष्णु दयाल जी हैं बहुजन समाजवादी पार्टी से। चूंकि बात आरक्षण की है विष्णु दयाल जी, तो सबसे पहले आपके पास आऊंगा। कुल मिला के आरक्षण नौकरियों में, प्राइवेट नौकरियों में, सब जगह बहुजन समाजवादी पार्टी मांग करती रही है।
और आपके पास भी एक मौर्य थे, वो आ गए भारतीय जनता पार्टी में, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के मौर्य ने जो उप, जो चुनाव हुआ था उत्तर प्रदेश विधानसभा का, उसमें मायावती पर एक तरीके से जो आपकी राष्ट्रीय नेता हैं उन पर बढ़त बना ली थी। इसके बाद अब उन्होंने एक और लंबी लाइन खींच दी है, तो आपको लगता है कि आपके लिए खतरा है?
देखिए, निश्चित तौर पे राष्ट्रीय सुरक्षा और जनता हित के लिए यदि जो काम आता है, जो बात आती है, उस पर माननीय बहन जी विचार अपनी रखती हैं। लेकिन ये सिर्फ जनता को गुमराह कर रहे हैं और कुछ कर नहीं रहे हैं। इनको लगता है कि हम गुमराह करके वोट ले लेंगे। इसके पहले इन्होंने कहा था सत्रह जाति को हम आरक्षण देंगे, सत्रह जाति को हम एस सी में जोड़ेंगे। इन्होंने जोड़ा नहीं जोड़ा। ये सिर्फ झूठ बोलते हैं और गुमराह करते हैं, यही काम है इनका, और कुछ करना नहीं है। ये अगर सही माने में जनता हित के लिए जो भी काम ले आएंगे,
ये फैसला अगर होता है तो ठीक है या गलत?
यदि फैसला सही रहेगा तो माननीय बहन जी उसकी समर्थन करेंगी, अगर सही नहीं रहेगा तो उसका विरोध होगा।
आप बताइए ना, ये फैसला अगर होता है या अगर वो झूठ बोल रहे हैं सच बोल रहे हैं वो बात की बात है, लेकिन अगर फैसला जमीन पे उतरता है तो स, ये सही है या गलत?
आज तक आप किए क्या हैं? आज तक आप क्या किए हैं? यदि सही ले आएंगे तो उसका समर्थन रहेगा, गलत रहेगा तो उसका विरोध होगा।
चलिए, अब चूंकि दूसरी प्रतिक्रिया मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी का हक बनता है, तो ऐसा है कुल मिलाकर फिर एक शिगुफा। शंकर गिरी जी, सॉरी मैं माफी चाहता हूँ। <laughs> गिरी साहब, मैं आपसे चाहूंगा आप बताइए, वो तो कह रहे हैं कि ऐसा कुछ होने वाला नहीं है और आपने जो कहा वो आज तक किया नहीं है, तो ये भी क्या शिगुफा माना जाए?
देखिए, बहुजन समाज पार्टी में केवल और केवल बहन जी हैं। बहन जी जो बोलती हैं वही सब बोलेंगे, विष्णु दयाल जी कुछ नहीं बोल सकते, क्योंकि वो एक प्रकार से मान लीजिए कि राजतंत्र का सबसे बड़ा उदाहरण, मायावती जी गंगा को अगर वरुणा बोलेंगी तो बहुजन समाज पार्टी वरुणा बोलेगी, मायावती जी अगर उसको नदी बोलेंगी तो वो नदी बोलेंगी। इनकी कोई गलती नहीं, ये बोल नहीं सकते। इक्कीस
भारतीय जनता पार्टी में इतनी स्वतंत्रता है कि जो चाहे जो बोल ले।
जी जी, अभी मुख्यमंत्री जी के पहले हमारे मुख्य उप मुख्यमंत्री जी ने बोल दिया इक्कीस परसेंट आरक्षण हम अनुसूचित जाति के लिए, दो परसेंट आरक्षण अनुसूचित जनजाति के लिए, सत्ताईस परसेंट आरक्षण पिछड़ी जाति के लिए, दस परसेंट सवर्ण गरीब के लिए, और बाकी जो बाईस परसेंट बचता है वो सबके लिए है। अब अगर किसी गरीब को, ये पिछड़े दबे कुचले लोगों को हम आरक्षण के माध्यम से ठेकेदार बनाकर कुछ आर्थिक रूप से लाभ दे दें तो मायावती जी के पेट में दर्द, ना दे तो दर्द। आखिर इस दर्द का दवा क्या है, मायावती जी बता दें, उनकी पार्टी बता दें। और बाकी आप Rajkishor भाई, मैं बता दूं, मैं यहाँ अकेले रहूंगा आज। अगल बगल मेरे मित्र संत छोटा भाई कांग्रेस विनय जी, मेरे मित्र वरुण जी सपा, ये सारे लोग एक सूत्री कार्यक्रम भारतीय जनता पार्टी जो कहेगी, मोदी जी जो कहेंगे उसका विरोध करना, बाकी आगे पीछे क्या है इसके बारे में कुछ सोचना नहीं।
क्यों वरुण जी, कुल मिला के सिर्फ भारतीय जनता पार्टी का विरोध करना है, उसके लिए मुद्दे इतने महत्वपूर्ण नहीं है जैसा कह रहे हैं गिरी साहब।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी का विरोध तो भारतीय जनता पार्टी को 200 एम एल ओ ने ही करके दिखा दिया।
सदन में भारतीय जनता पार्टी के मुख्यमंत्री
आप 200 कह रहे हैं, मुख्यमंत्री जी 300 कह रहे हैं, पहले नंबर तो बता दीजिए।
नहीं देखिए, एक तो ये कहा जाता है, अब अमित शाह क्या कहते हैं माना ये जाएगा, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी में जो लास्ट अमित शाह कहेंगे माना वही जाता है।
उप, पूर्व उप मुख्यमंत्री।
अगर मोदी जी ने कहा है 300, योगी जी ने, और अगर अमित शाह कह देंगे 240 तो फिर मोदी जी भी, योगी जी भी कहेंगे 240 ही था, क्योंकि लास्ट आंकड़ा वही चलता है जो दो लोग तय करते हैं। आपने स्वतंत्रता की बात कही, शायद यहाँ भी वही दशा है जैसा आपने कहा, यहाँ भी अगर जो मोदी जी ने कह दिया, आज भारतीय जनता पार्टी का वर्कर भी वही कहता है। यहाँ भी स्वतंत्रता नहीं है, कहने की बात है।
तो वैसे ये अच्छा है या बुरा है?
देखिए ये, ये आप इसके पीछे अगर हम जाते हैं तो अगर चर्चा हो रही है तो चर्चा तो इन बातों की भी होनी चाहिए कि आखिर ये परिस्थिति आई क्यों अभी। ये यहाँ मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री का जो आपस का विवाद है, आज प्रदेश उसी पे सफ़र कर रहा है, प्रदेश झेल रहा है। अब अब अपने आप को बढ़त बनाने के लिए keshav prasad maurya ने एक नया सिकुपा छोड़ा है। ये आर्थिक भ्रष्टाचार को बढ़ावा देने वाला साबित होगा, क्योंकि इतिहास जानता है। आपने जनजाति आरक्षण की बात कर दी, इस पूरे प्रदेश में एक केवल ओबरा जो है विधानसभा था जो अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित है। अब आप चाहते हैं पूरे प्रदेश में
पर वरुण जी, मुझे सुन के थोड़ा सा आश्चर्य हो रहा है, क्योंकि ये जो बात है प्राइवेट नौकरियों में आरक्षण, ये चाहे मायावती जी रही हो चाहे मुलायम सिंह यादव रहे हो, ये इन लोग की मांग हुआ करती थी। अब भारतीय जनता पार्टी से अगर ये करने की बात कही जा रही, किया जा रहा नहीं किया जा रहा वो भविष्य बताएगा, लेकिन जब किया करने की बात हो रही है तो उस पर आपके सुर थोड़ा दूसरे।
नहीं, देखिए हमने आर्थिक जो भ्रष्टाचार की तरफ हमने बात कही, सबसे पहली बात कि आपको बहुत से ठेकेदार अभी भी अन्य विभागों में मिलेंगे जिनके नाम का अपना रजिस्ट्रेशन जरूर है, लेकिन अगर ईमानदारी से पूछा जाए तो उन्होंने आज तक उस फर्म पे काम नहीं किया। उस फर्म पे काम लगातार होता है, लेकिन उसका उपयोग केवल उनको थोड़ा बहुत एक पारिश्रमिक के रूप में मिल जाता है। यही आर्थिक भ्रष्टाचार की जड़ ये आगे और इसको बड़ी खाई बनाने जा रहे हैं, जिसका भारतीय जनता पार्टी की इस नीति का हम विरोध करते हैं।
चलिए मैं कांग्रेस की तरफ भी आ जाता हूँ। राय साहब, कुल मिला के सारे मुद्दे, सारी पार्टियां, सारे नेता कभी आपसे निकले, लेकिन आज आप छोटे भाई हैं, भारतीय जनता पार्टी बड़ा भाई है, मतलब आपके व्यक्तिगत संबंध भी हो सकते हैं, लेकिन आज की तारीख में, लेकिन आज, आज की तारीख में, आज की तारीख में स्थिति भी यही है कि बड़े और छोटे का अंतर, जो सबसे पुरानी पार्टी वो छोटी भाई नजर आई। खैर, प्रश्न मेरा आपसे यह है कि ये जो फैसला जमीन पे उतरेगा या नहीं उतरेगा ये तो भविष्य तय करेगा, और हम काशी की जनता से भी पूछेंगे, हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार लारी साहब उनसे भी पूछेंगे, लेकिन कांग्रेस इस फैसले से सैद्धांतिक तौर पर सहमत है या सैद्धांतिक तौर पर ही असहमत?
नहीं, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर जी ने आरक्षण का प्रावधान लाया था, लेकिन आरक्षण का प्रावधान क्यों लाया था? आरक्षण का प्रावधान गरीबों को, गरीबों के उत्थान के लिए लाया था, लेकिन गरीबों का उत्थान कैसे होगा? जितने सरकारी संस्थाएं हैं जहां पे नौकरियां मिलती हैं, उन सरकारी, चाहे वो बीएचईएल हो, चाहे वो रेल हो, चाहे वो बीएसएनएल हो, सारे सारी सरकारी संस्थानों को बेच दिया जाए, सारी सरकारी नौकरियों को बंद कर दिया जाए, केवल आउटसोर्सिंग से नौकरियां दी जाए। आप जितने भी यूपीपीसीएस का परीक्षा हो, चाहे यूपीएससी।
2017 के बाद अभी मतलब उसकी वैकेंसी आई ही नहीं है। हजारों हजार शिक्षकों की भर्ती पेंडिंग पड़ी हुई है। जितनी सरकारी नौकरियां जिसको देनी है, जो गरीब जो है वो पढ़ लिख करके रोजगार मांग रहा है, तो आप सीएए लेकर के आ गए कि उससे भटक जाए लोग, जीडीपी पे बात ना हो, बेरोजगारी पे बात ना हो। आज जब आज जब
राय साहब, नहीं, मैं आपके पास ही आ रहा हूँ, मैं हट नहीं रहा हूँ, पूरा समय दूंगा, आपकी बात बीच में नहीं खत्म करने दूंगा। लेकिन ये जो विषय से हटने या विषयांतर जिसको हम कहते हैं, उससे तो हर पार्टी अपनी सुविधा के हिसाब से करती है। मैं सवाल आपसे कुछ पूछ रहा हूँ, मैं पूछ रहा हूँ ईरान, आप बता रहे हैं तुरान, मैं बात कर रहा हूँ आरक्षण, आप कह रहे हैं सीए।
नहीं, मैं आरक्षण की ही बात कर रहा हूँ। आरक्षण एकदम निश्चित तौर पे अगर आरक्षण दिया जाए तो उसका स्वागत होगा। कांग्रेस पार्टी कभी भी गरीब और असहाय लोगों को अगर हाथ पकड़ के चलाया जाए तो उसमें सहयोग करती है। ये, लेकिन धर्म के आधार पे जो राजनीति करते हैं वो केवल मुद्दा से भटकाने के लिए लालीपाप दें। जिस तरह से चुनाव से पहले आरक्षण का जो दलितों माने जो ओबीसी की जो एकदम गरीब बिरादरियां हैं उन लोगों को दिया गया, क्या वो आरक्षण मिल गया? कोई भी काम आप करिए उसको अगर लागू कर दीजिए, अगर जिस घोषणा केवल घोषणा रह जाए, केवल वो चुनावी फायदे के लिए रह जाए, केवल भट लोगों के को भटकाने के लिए रह जाए, तो उसके बाद अगर हमारे जो भक्त हैं वो ताली बजाएं तो ताली बजाएं, लेकिन कितने भक्तों को नौकरियां मिल रही हैं, कितने सरकारी संस्थाएं बंद हो रही हैं, उसमें भक्त क्यों नहीं बढ़ते?
ठीक है, चलिए मैं अब थोड़ा सा एक तटस्थ राय ले लेता हूँ। आ रहा हूँ, बिल्कुल आ रहा हूँ, मैं एक तटस्थ राय ले लेता हूँ, चूंकि लारी साहब आपके पास आखिरी में मैं इसीलिए हर बार आता हूँ क्योंकि मुझे लगता है कि जब राजनीतिक दलों के जो मंतव्य या उनके शब्द जब सामने आ जाते हैं, लेकिन यहाँ प्रश्न थोड़ा मुझे लगता है ज़्यादा बड़े हैं। राजनीतिक निहितार्थ उसके तलाशे जाते रहेंगे, नफा नुकसान होता रहेगा, लेकिन प्रश्न यह है कि दे, देश में या प्रदेश में अच्छी सड़कें ज़्यादा जरूरी हैं या उसमें आरक्षण, और आरक्षण का ऐसा मैकेनिज्म क्या होगा जो अभी वरुण जी ने जो बात कही कि ये भ्रष्ट तंत्र या भ्रष्टाचार तंत्र, और एक बात जो अभी राय साहब ने भी कही, विष्णु जी ने भी कही, और गिरी साहब का तो साफ-साफ कहना है कि वो सामाजिक न्याय की तरफ बढ़ रहे हैं, लेकिन जो एक प्रश्न आ रहा है इसमें क्या कहीं कोई सत्ता का टकराव भी है?
हाँ देखिए, अभी तक जो चीज़ें सामने आई हैं, हमें लगता है कि ढाई साल से ज़्यादा का समय हो गया है यूपी की सरकार के लिए, और उसमें गड्ढा मुक्त सड़कों की बातें कही जाती हैं। सरकार बनने के साथ ही गड्ढे गिनाए जा रहे थे कि इतने गड्ढे भर गए, इतने गड्ढे बाकी हैं। लेकिन जो पीडब्ल्यूडी की स्थिति है, कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो यूपी में भी उतनी बेहतर नहीं है। और मुझे लगता है कि ये जो बयान है उसको पीडब्ल्यूडी में जो चीज़ें चल रही हैं वो डाइवर्जन के रूप में देखा जाना चाहिए कि कहीं ना कहीं जो पीडब्ल्यूडी का जो मूल काम है उससे हटा के अब हम बहस शुरू कर दें कि पीडब्ल्यूडी में जो ठेका है, ठेके में आरक्षण, ठेके में आरक्षण का जो मसला, जो हम लोग पत्रकारिता की दुनिया में जब से हैं, हिंदुस्तान के किसी स्टेट में इस तरह की बात सुना नहीं कि किसी मंत्र मंत्रालय से ये बात आई हो कि उसके यहाँ जो इस तरह की चीज़ें उसमें आरक्षण का मामला है, ये पहली बार सामने आ रहा है। अब इसको किस रूप में सरकार मूर्त रूप में लाएगी, लाएगी भी कि नहीं लाएगी या सिर्फ सिगुफा रह जाएगा, ये देखने की चीज़ होगी और हमें लगता है इंतज़ार करना चाहिए।
ठीक है, चलिए लारी साहब के बाद मुझे लगता है मैं काशी की जनता के पास आऊँगा, चूँकि हमारे पास कुछ यहाँ पर महिलाएं भी हैं और काशी में हम आए हुए हैं, तो अब हम अपने पैनल के पास आपके पास आएंगे। keshav prasad maurya जी का बयान आया है, उससे आपकी वाकिफियत होगी और नहीं होगी तो कम से कम यहाँ काफ़ी चर्चा भी हो गई है, उसको आप किस तरीके से देखते हैं, कितना उचित, कितना सही, कितना अनुचित?
मैं इसको पूरी तरीके से उचित अनुचित का अभी देखिए सवाल ही नहीं है, क्योंकि एक एक सबूका सगुफा छोड़ते रहिए आप और उसको लागू ना करिए। तो हम लोग जो ये सरकार है और जिस सरकार जो वादे पे वादे करती जा रही है उसमें हम महिलाएं तो बिल्कुल सशंकित हैं। और जिस तरीके का ये ठेकेदारी में आरक्षण, तो जैसा कि बड़े भाई ने कहा, मैं उनसे बिल्कुल सहमत हूँ और शायद वो जो मैं कहना चाह रही थी वो कह गए। बात वही है कि लागू होगा कि नहीं लागू होगा, या एक मुद्दे से भटकाने के लिए इस देश और प्रदेश को एक चीज़ दे दी जा रही है।
चलिए कुल मिला के अब थोड़ा सा इस तरफ भी आते हैं। क्या नाम है भैया, पहले अपना परिचय भी दे दीजिएगा।
मैं सत्यप्रकाश।
तो सत्यप्रकाश जी, क्या जो सवाल मेरा आपसे था वही सवाल है, कोई नया सवाल नहीं है?
बिल्कुल सवाल आपका सेम है और हम हम लोग समझते हैं कि इन चीज़ों में कुछ नया नहीं है। आज सबसे बड़ा मुद्दा ये है कि आरक्षण दिया जा रहा है या नहीं दिया जा रहा। सवाल इस बात का है कि तीन साल बाद ये आया क्यों, और ये कोई नया नहीं है। मायावती जी की सरकार में दिया गया, अखिलेश यादव जी की भी सरकार में गया। तीन साल बाद आज आखिर इस मुद्दे को भारतीय जनता पार्टी उठा क्यों रही है? क्यों? क्योंकि इनकी राजनीति हमेशा रही है। देखिए, जब ये मेन मुद्दों को आम जनता के नज़रिए से हटाना चाहते हैं ना, तो ये एक नया सगुफा ले आते हैं। वैसे ही ये ठेकेदारी में आरक्षण प्रक्रिया का ये ले आना कहीं ना कहीं सरकार की मंशा जरूर है, लेकिन आम आदमी को कह लीजिए या फिर अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति के लिए या गरीब सवर्ण की बात अगर करते हैं उनके लिए भी ये बिल्कुल नकारा साबित होगा। क्यों? क्योंकि ये इम्प्लीमेंटेशन में आएगा ही नहीं, केवल ये भाषणों में।
कुल मिला के सैद्धांतिक विरोध से ज्यादा ये वाकई जमीन पे उतरेगा या नहीं उतरेगा, ये बड़ा प्रश्न है। अपना परिचय और बताइए।
जी, मेरा नाम शुभम तिवारी है, मैं काशी हिंदू विश्वविद्यालय से शोध छात्र हूँ।
जी।
मैं बताना चाहूँगा, हमारे जो सोनभद्र के जंगल में जो जनजातियाँ हैं जिनके पास खाने को नहीं है, तो वो टेंडर कैसे डालेंगे अपनी, वो कैसे इस चीज़ को आएगा? क्या भारतीय जनता पार्टी उनको लोन देगी क्या ठेकेदारी के लिए?
आप कैसे कह देंगे चालीस लाख से नीचे, जिसके पास दस रुपए की औकात नहीं है, जो दो सौ रुपये, पाँच सौ रुपये दिहाड़ी पे जीता है, यदि आरक्षण आप दे रहे हैं तो उस गरीब तबके का लोग यदि ठीका करके दिखा दे तो हम यह यह एक न्याय होगा। अन्यथा आप आप यह जो आरक्षण की बात कर रहे हैं, आपने केवल आरक्षण की ठेकेदारी ले रखी है और इस और देश की ठेकेदारी ले रखी
कुल मिला के मुझे लगता है कि जब काशी में जब भी चर्चा होती है, खैर मेरा तो अध्ययन भी मैंने यहाँ किया, लेकिन बड़ी अच्छी बात है, यहाँ जब भी चर्चा होती है काशी में तो जितना पैनलिस्ट पॉलिटिकल होते हैं उससे कहीं ज़्यादा यहाँ की जनता होती है, तो मतलब जनता को ज़्यादा समझा पाना। चलिए, आप सबसे बुजुर्ग दिख रहे हैं यहाँ पर, मुझे बताइए थोड़ा।
मैं डॉक्टर नंद किशोर पांडे, मैं भारतीय जनता पार्टी का मैं मैं छोटा सिपाही हूँ। भारतीय जनता पार्टी का मूल मंत्र है सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास।
पर ये शुभम ने जो प्रश्न उठाया है कि आएगा कहाँ से पैसा,
भारतीय जनता पार्टी हमेशा से सर्वसमावेशी सिद्धांत पे चलने वाली पार्टी है। सबका विकास हो और आरक्षण का पक्षधर सर्व समाज का कल्याण हो, यह भारतीय जनता पार्टी इसकी पक्षधर है।
चलिए कुल मिला के मैं आता हूँ, अभी आप सबसे चर्चा लगातार होती रहेगी, लेकिन विष्णु जी कुल मिला के देखिए, किसी ने आरक्षण का विरोध नहीं किया जैसे आपने नहीं किया, लेकिन ज़्यादातर लोग इसको अमली जामा पहनाया जाएगा या नहीं पहनाया जाएगा उसको लेकर जरूर सवाल उठा रहे हैं। लेकिन मैं आपसे एक चीज़ समझना चाहता हूँ, जब मोहन भागवत ने बिहार चुनाव से पहले जब कहा था कि आरक्षण कब तक चलना चाहिए, उन्होंने एक इसकी समीक्षा की जरूरत ठहराई थी, तो उस समय आप खुलकर बड़े मुखर थे। अब जब कहा जा रहा है आरक्षण दिया जाएगा, तो मैं आपसे सीधा सवाल पूछ रहा हूँ सैद्धांतिक तौर पर।
दीजिए दीजिए, क्या आरक्षण का मुद्दा जमीन पर उतर गया है? आज भी चलिए हमारे साथ, बहुत से ऐसे गरीब है जिसके पास खाने का ठिकाना नहीं है। रोजी रोटी के लिए परेशान है। क्या आरक्षण पूरा हो गया? बाबा साहब आरक्षण क्यों लागू किए थे? आरक्षण इसलिए लागू किए थे कि जिनके रोजी रोटी का व्यवस्था नहीं है, जिनके पास कोई सिस्टम नहीं है, कम से कम वो कमा खा लेंगे। लेकिन आज भी, आज भी हिंदुस्तान की जनता, जैसे अभी भाई साहब बताएं कि नहीं, जंगल में जाके देखिए जिनके पास खाने का दाना नहीं हो कैसे ठेकेदारी करेंगे। तो आरक्षण ठीक है, आरक्षण बाबा साहब इसीलिए दिए और माननीय बहन जी उठाइए इस मुद्दे को कि आरक्षण हम उसमें देंगे जो गरीब है। सरवण को भी आरक्षण देने के लिए माननीय बहन जी उठाई हैं कि भाई जिसके पास गरीब है, जो वास्तव में गरीब है, उसे योग्य है, उसको आरक्षण दीजिए आप।
ठीक है विष्णु जी, चलिए मैं गिरी साहब फिर आपके पास ही आ रहा हूँ, क्योंकि आपके पास आने का मेरे पास, मैं सैद्धांतिक बहस में नहीं जाना चाहता।
इसके विरोध में हम कहाँ हैं?
आपने देखा होगा यहाँ जितने लोग हैं सब कह रहे हैं कि प्रैक्टिकल तौर पर उतरेगा, और विपक्ष का भी आरोप यह है कि आप वाकई ये करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते हैं। लेकिन मेरा आपसे एक प्रश्न जरूर है, जो जिसकी तरफ इशारा किया गया है कि क्या ये कहीं सत्ता का जो संघर्ष चल रहा है उत्तर प्रदेश में चल रहा है, मैं इन्वर्टेड कॉमा कह रहा हूँ, जो आरोप लगाया जा रहा है, कहीं उसको लेकर तो कहीं कुछ आगे नहीं बढ़ा जा रहा है। वाकई अगर आप इसको अमली जामा पहनाना चाहते हैं तो उप मुख्यमंत्री की तरफ से एक बयान क्यों आता है? इस पर क्या कोई रोड मैप तैयार हुआ, इस पर कोई ड्राफ्ट तैयार हुआ, क्या कैबिनेट का कोई नोट तैयार हुआ, या सरकार कोई इसमें बिल लाने की तैयारी कर रही? क्योंकि ऐसे तो हो नहीं जाएगा।
देखिए, कुछ चीज़ हम लोग जानते हुए भी नहीं बोल सकते हैं, क्योंकि तैयारी पूरी हो चुकी और ये आने वाला भी है। उसके पीछे जैसे लारी जी ने कहा, बहुत सही एक चीज़ उन्होंने पकड़ा, कहीं कहीं ठेकेदारों का जो वर्चस्व होता चला जा रहा है, वो किसी की भी सरकार हो, चाहे समाजवादी पार्टी की हो, बहुजन समाज पार्टी की रही हो, चाहे मेरी रही हो, ये एक कॉकस बन गया है कुछ ऐसे बड़े ठेकेदारों का जो चाहते हैं कि कब सड़क बनेगा, कब नहीं बनेगा, क्या मानक होगा, सही होगा, गलत होगा। इस कॉकस को तोड़ने के लिए आम लोगों की सहभागिता इस रोजगार में बने।
गिरी जी, इसी से जुड़ा हुआ सवाल है कि इस कॉकस को तोड़ने के लिए आरक्षण क्यों? इस कॉकस को तोड़ने के लिए तो जिन्होंने ये नेक्सस बना के रखा हुआ है, जो इस कोटरी में मिलकर काम करते हैं, किसी को घुसने नहीं देते, अवैध दीवार है, उनको क्यों नहीं गिराया गया? ये आरक्षण से इसको कैसे तोड़ेंगे? आरक्षण जो लागू हुआ वो तो आज तक अमल में हो नहीं पाया।
देखिए, उसका कारण है, आप बहुत बड़े माफिया हो, आपसे हम नहीं लड़ सकते, लेकिन अगर समाज खड़ा हो जाएगा तो आप कुछ नहीं कर पाओगे। तो ये जो आरक्षण के रूप में हम एक समाज को खड़ा करना चाहते हैं जिसमें लाखों लाख लोगों को रोजगार मिलेगा, और जब ये लाख लोगों की संख्या खड़ी हो जाएगी तो ये आफिया माफिया कहीं दिखलाई नहीं देंगे।
ठीक है, गिरी साहब के इस वक्तव्य के बाद मैं और वक्ताओं के पास आ रहा हूँ। वक्त है ब्रेक का, ब्रेक के बाद तुरंत फिर चर्चा में आ रहे हैं, कहीं मत जाइएगा। काशी में न सिर्फ पैनलिस्ट हैं बल्कि यहाँ पर जनता है, सबको, सबके हम जवाब लेंगे, सबसे हम चर्चा करेंगे, कहीं मत जाइएगा, बने रहिए राजनीति में। नमस्कार, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है काशी में रविदास घाट के तट से राजनीति के इस विशेष शो में। और चर्चा चल रही है कि ठेकेदारी में जो आरक्षण का नया बयान आया है उप मुख्यमंत्री का, उसको लेकर यहाँ भयानक ठंडी में भी काफी हलचल है, काफी गर्मी। और मैं, आप यकीन करिए, अभी जब आप सुनेंगे तो जब हम ब्रेक में गए थे तो उस समय यहाँ पर ज्यादा सरगर्म चर्चा थी। हम चाहेंगे कि उसी तरीके से आगे बढ़े। राय साहब, चलिए गिरी साहब जल्दी से आप अपनी बात करें, फिर आगे बढ़ाते हैं। जी
नहीं, आपने जो केशव जी और माननीय योगी जी के बारे में पूछा था, वो कहीं दूर दूर तक नहीं है, रात दिन दोनों लोग मिलके ही काम करते हैं।
जी ठीक है
ये अगर आप तो लखनऊ रहते हैं, ये पता भी करा सकते हैं।
इसी इस, इस, इसीलिए अगर योगी जी कुछ कुछ घंटे के लिए हटते हैं तो केशव प्रसाद जी जाके मुख्यमंत्री कुर्सी बैठ जाते हैं।
जी, चलिए ठीक है, चल चलिए ठीक है। कुल मिला के अब वो एक चर्चा है, लेकिन मैं आपसे जो समझना चाहता हूँ, यहाँ पर जनता या जो आप है, कोई भी आरक्षण के खिलाफ नहीं दिख रहे हैं, लेकिन साफ साफ बात भी नहीं कर रहे हैं। सुविधा की जो सियासत है ना, जी,
नहीं, आरक्षण के यहाँ ठेकेदारी में आरक्षण के मैं, मैं शुद्ध रूप से अगर व्यक्तिगत पूछा जाए तो मैं खिलाफ हूँ, क्योंकि ठेकेदारी में जो जो आरक्षण जिनको दिया जाएगा उनका उनकी वो उनको और बर्बाद किया जाएगा।
क्यों?
उस बेचारे की हैसियत, उस बेचारे की एक तो हैसियत प्रमाण पत्र आप मांगेंगे, कहीं से भी वो हैसियत प्रमाण पत्र लेके आएगा, उसके बाद ठेकेदारी करने के लिए अनुभव चाहिए, पैसा चाहिए। अगर ठेकेदारी में कहीं वो फंस गया तो वो वो और बिक जाएगा, उसका पूरा खानदान बिक जाएगा, वो ऐसे ही नीचे एकदम गरीब है, वो उठ नहीं पाएगा, कई पीढ़ियां उसकी उठ नहीं पाएंगी। इसलिए ये केवल लालीपाप ये लोग दे रहे हैं। अगर आरक्षण बनारस जिसको आप बोल रहे हैं कि दूरगामी परिणाम होता है, तो निश्चित तौर पे बनारस में keshav prasad maurya जी को अगर देखा जाए तो सबसे ज़्यादा अगर यूपी में पैसा अगर बहाया गया है तो बनारस में बहाया गया है। एक एक सड़कें प्रधानमंत्री जितनी बार आते हैं उतनी बार बनती हैं और तुरंत टूट जाती हैं। गुणवत्ता की बात होनी चाहिए, यहाँ जनता को गुणवत्ता चाहिए, ठेकेदारी में गुणवत्ता चाहिए, सड़क में गुणवत्ता चाहिए, न कि लालीपाप चाहिए।
कुल मिला के वरुण जी, जो बात राय साहब कह रहे हैं, तो आप राजनीतिक तौर पर साथ थे, यहाँ पर इस मुद्दे पर साथ थे, क्योंकि वो तो स्पष्ट तौर पे कह रहे हैं कि ठेकेदारी में आरक्षण के वो सख्त खिलाफ है और उसकी वजह भी उन्होंने बता दी। उनको लगता है कि जो अनुसूचित जाति, जनजाति या पिछड़े वर्ग के लोग हैं उनके पास इतना पैसा नहीं होगा और वो बर्बाद हो जाएंगे, और वो सड़कों की गुणवत्ता की बात कर रहे हैं। आपका कथन?
देखिए, मैंने अपने पहले बात में कहा कि आर्थिक भ्रष्टाचार की ओर ले जाएगा। मैंने कहा कमोबेश धीरे धीरे लोग उससे इत्तेफाक होते जा रहे हैं और जैसे जनता के बीचों से भी बात आ रही है कि गरीब आदमी के पास इतना संसाधन कहाँ से आएगा कि वो इस ठेकेदार, ठेकेदारी प्रथा में आरक्षण को जो कोटे का काम लेगा उसको सफलता के साथ वो कर लेगा मानक के तहत। इसमें थोड़ी सी लोगों को संशय है। चूँकि दिक्कत कहाँ आ रही है कि ये मूर्त रूप होगा या नहीं होगा। राजनीति में या, या पत्रकारिता में एक बड़ी कमोबेश एक समानता यह है कि यहाँ संभावनाएं तलाशी जाती हैं और संभावनाओं पे परिचर्चाएं हो जाती हैं। अब वो आएगा नहीं आएगा, लेकिन इस पर एक चर्चा करके उनको अमली जामा पहना करके या उनको, उनके अरमानों को पंख लगाने का काम तो आज काशी ने कर दिया यहाँ से। लेकिन बाबा साहब अंबेडकर ने जब अगर आरक्षण की बात कही होगी तो उनकी सोच थी कि वी आर पीपुल्स, लेकिन धीरे धीरे जो परिस्थितियां बदली तो अब लोग पूछते हैं हु आर पीपुल्स. अब इससे हमें उबरना पड़ेगा। मानक की बात होनी चाहिए, मानक की बात होनी चाहिए, न कि हमें आरक्षण हमें नहीं पता। हमारे, हमारा मित्र ही अगर रवि गौड़ अच्छा सड़क नहीं बना पाएगा और हम ये समझे कि नहीं रवि त्रिपाठी वो सड़क बना दिए तो हमारे अंदर उनके प्रति कटुता का भाव हो जाए, ये भी नहीं होना चाहिए। मानक पे काम होना चाहिए। और अगर आपने कह दिया ये बात तो आप हमारे भारतीय जनता पार्टी के साथी ने कहा कि जो काकस टूटेगा, काकस टूटेगा नहीं साहब, आप काकस को और उस जड़, जड़ों को मजबूत कर रहे हैं, क्योंकि इतिहास गवाह है कि जो कमजोर तबका बड़े वृक्ष के नीचे अपने आप को सुरक्षित करेगा जा करके, और बड़ा वृक्ष कौन होता है ये बताने की जरूरत नहीं। वो काकस वाले टूटते नहीं। काकस तोड़ना हो तो सरकार की अपनी दम होती है, सरकार कार्य प्रणाली होती है, कमर तोड़ देती है अगर सरकार चाहती है। रेलवे में बहुत से डिवीजन्स ऐसे हैं कि एक पाँच पांच दुकानें कहीं कहीं ऐसे है कि उससे ज़्यादा टेंडर आप नहीं डाल, आप वो लाइए ना कि एक, एक डिवीज़न में या एक, एक सिस्टम पे आप एक फर्म पे इससे ज़्यादा काम नहीं कर सकते आप।
कुल मिला के आपके हिसाब से जो आपने शुरुआत से कहा कि इसमें व्यवस्था परिवर्तन मैं फिर आपके पास आ रहा हूँ और ये मतलब सुन के जैसे हमने मंडल और कमंडल दोनों सियासत के दौर में हम लोग पढ़े, पले बढ़े और उसके बाद हमने पत्रकारिता भी की, किसी ने राजनीति की, आप भी प, आप हमसे वरिष्ठ पत्रकार हैं। लेकिन देखिए कैसे समय बदलता है। जिस समय मंडल की सियासत होती थी उस समय भारतीय जनता पार्टी आइसोलेशन में होती थी और उस समय मंडल के जो सबसे बड़े पुरोधा होते थे वरुण जी की पार्टी के लोग होते थे। आज वरुण जी थोड़ा रेशनलिस्ट होते दिखाई पड़ रहे हैं, वो तिवारी और गौड़ के बीच में वो क्वालिटी की बात कर रहे हैं। वही मुलायम सिंह यादव होते थे जो कहते थे कि किस तरीके से क्यों नहीं जो है चलचित्र में और सिनेमा जगत में भी कुछ लोगों का कब्जा है, वहां पर गुणवत्ता की बात नहीं होती थी। तो ये कैसे चीजें बदलती, तो मतलब सियासत सुविधा की है निश्चित तौर पे लोकतंत्र में, तो यहाँ पर मतलब मुद्दों से ज्यादा महत्वपूर्ण यह है कि कैसे किसको क्या let down किया जा सके।
हाँ देखिए, सियासत इसी का नाम है कि कैसे मुद्दों पे हम बदलते हैं, कैसे मुद्दों पे आते हैं और किस तरीके से अपना गोल सेट करते हैं। तो यहाँ भी आरक्षण का जो कुल मिला के मामला दिखता है वो गोल सेट करने का ही है। बीजेपी का में आरक्षण के मामले पे
बीजेपी अपनी भरपाई पुराने जो उनका इतिहास था उसकी करना चाहती, वो गड्ढे भरना चाहती है आरक्षण को लेकर जो बिहार के बाद से हुए थे, और उसके बाद जो है समाजवादी पार्टी ब्रिज बनाना चाहती है जिस समाज से वो अलग हटके चली गई थी।
हाँ, मैं वही बात वही बात वही बात मैं कह रहा था कि उन्हीं सारी चीज़ों को आप देखिए ना कि किस तरह से बदलते बयानों को अगर हम देखें, खासकर खाली बीजेपी और संघ के बदलते बयानों को आरक्षण को लेकर देखें तो कितने तरह के बयान आए हैं आरक्षण को लेकर। आरक्षण को लेकर कितने तरह के बीजेपी शासित राज्यों में ही पिछले दिनों आंदोलन आरक्षण के सवाल पे हुए हैं। इन चीज़ों को नहीं भूलना चाहिए। और इसमें अब ये जो आरक्षण का मसला है, कहीं ना कहीं आप इसको इस रूप में भी देख सकते हैं कि हम सरकारी नौकरियों से लेके उपक्रम के जो नौकरियां, हमारे पास नौकरियां नहीं हैं, नौकरियां नहीं है तो अब नौकर क्या ये ठेकेदारी भी एक नौकरी का अलग तरीके का प्रक्रिया माना जाएगा कि हमने इतने लोगों को ठेके के माध्यम से जॉब दे दिया, ये जॉब होगा। और दूसरा ये देखिए कि जैसे हम लोग एक टर्म है सिकमी किराएदार, तो कि हमने दुकान ले लिया और दुकान लेने वाला आदमी दूसरा चला रहा है, तो क्या इसमें ये ठेका जब आ जाएगा तो ये जो बड़े काकस हैं जो ठेका करते हैं, जिनको तोड़ने की बात आ रही है सामने, तो क्या वो ठेकेदार होगा कोई और और काम कराएगा कोई और? अभी तो बहुत सारी चीज़ें आनी बाकी हैं कि कैसे क्या चीज़ें स्वरूप आता है, लेकिन संदेह है।
कुल मिला के उससे पहले अब जरा मैं फिर काशी की जनता के पास जाऊंगा, और अभी मैं जिस शख्स के पास जा रहा हूँ, अभी बीएचयू में काफी तस्वीरें वस्वीरें आपकी दिखाई पड़ी हैं, चक्रपाणी ओझा है जो वहां पर धरने वरने पे भी बैठे हुए थे। चलिए कुल मिला के तमाम हम जब लोग बात कर रहे हैं तो आपसे भी सुनना चाहते हैं कि जो बातें कही हैं गिरी साहब ने कितना सहमत है, या जो पैनलिस्ट हैं सब लोग जो कह रहे हैं कि उससे कितना सहमत है, आपका युवा जो खासतौर से विश्वविद्यालय का वो कैसे सोचता है इस पूरे प्रकरण को लेकर?
देखिए, एक शिक्षित युवा होने के नाते मुझे ऐसा लगता है कि ये केवल इसमें सियासत है इस बयान में, और चूंकि सत्ताधारी पार्टी के लोगों को ये लगता है कि हम अपने कामों पर विजय नहीं प्राप्त कर पाएंगे, एक तरह का अविश्वास है, इसलिए ठेकेदारी में आरक्षण जैसे शब्द का प्रयोग हुआ है। कहीं ना कहीं मुझे यह लगता है कि एक तरह से मोदी जी के सिद्धांतों, सबका साथ सबका विकास, या उन्होंने जो संविधान की कसम खाई थी कि समान संविधान की दुहाई ली थी जनता के सामने, उसी संविधान में यह है कि समानता का अधिकार, ये आरक्षण जो है चाहे ठेकेदारी में हो चाहे सामान्य आरक्षण हो, ये अपवाद है, ये उस समानता के अधिकार के विरुद्ध है।
नहीं, पर मोदी जी तो साफ साफ कहते हैं, अगर आप समानता के अधिकार की आप बात कर रहे हैं, कह रहे हैं कि जो थोड़ा समृद्ध है वो थोड़ा सा नीचे वालों को उठाए, थोड़ा सा उसमें अपना अंशदान करे, अपना हिस्सा छोड़े, तो उसमें मोदी के सिद्धांतों से खिलाफ कैसे हो गए मौर्य?
मैं बता रहा हूँ, मोदी के सिद्धांतों के खिलाफ इसलिए हो गया कि वो संविधान की सौगंध खाते थे, संविधान की दुहाई देते थे। महत्वपूर्ण विषय ये है कि आज सारे लोग केवल सियासत कर रहे हैं, मुद्दा बेरोजगारी का था, उसको ठेकेदारी पर बदल दिया गया है। आज का युवा कहीं ना कहीं जागरूक है। महत्वपूर्ण विषय, अभी बसपा के प्रवक्ता महोदय कह रहे थे कि हमको अभी और समय चाहिए, अभी हमको समय चाहिए आरक्षण को धरातल पे लाने का। साहब अंबेडकर जी एक पीढ़ी थे, स्वर्ग चले गए, हमको इतनी महत्वपूर्ण संविधान जैसी चीजें देकर और दलितों के आरक्षण की चीजें देकर मायावती जी अर्ध स्थिति में हैं। आप एक युवा की स्थिति में, हमारी कई पीढ़ियां बर्बाद होती जा रही हैं इस आरक्षण में, कितना समय लेंगे आप?
कुछ आप क्या कहते हैं?
सर, reservation स्टार्ट, मेरा नाम राजन पांडे है और मैं एक एंटरप्रेन्योर हूँ यहीं पे। और मैं ये कहना चाहूँगा, reservation स्टार्ट क्यों हुआ था? जब हमारे यहाँ अत्याचार हो रहे थे, जातिगत रूप से भेदभाव हो रहा था, उस आधार उस समय किया गया था कि निचले जो दबे हुए वर्ग हैं उनको मुख्य धारा में लाने के लिए दस वर्षों के लिए। फिर ये एक सिर्फ और सिर्फ राजनीति का एक हथियार बन गया और आज की डेट में भी वही हो रहा है। अगर मेरी सारी पार्टियों ने इनका विरोध किया, मान लीजिए भाजपा ने आज कहा कि इसमें reservation हम लाना चाहते हैं ठेकेदारी में, अब सब लोग विरोध कर रहे हैं reservation का कि क्वालिटी पैरामीटर्स गड़बड़ा जाएंगे। तो जब डॉक्टर बनता है, जब यहीं बीएचयू में एडमिशन लिया जाता है और तीन नंबर पे एडमिशन हो जाता है, एक मिनट, तीन नंबर पे एडमिशन हो जाता है और अट्ठाईस और पैंतीस चालीस पे एडमिशन नहीं होता, तब क्वालिटी नहीं गिरती है। आज साठ साल से लेके घूम रहे हैं तब नहीं।
कुल मिला जवाब लेते हैं जी।
हाँ, मेरा नाम, मैं doctor Dinesh Chandra Arora, assistant professor हूँ।
अपना परिचय और
जैसे भाई साहब ने कहा आरक्षण, आरक्षण से मेरा मानना आरक्षण तो नहीं होना चाहिए, उससे क्वालिटी गिरती है, बढ़ती नहीं है, क्योंकि आदमी उस पर आश्रित हो जाता है कि मैं कम भी पाऊंगा, थोड़ा भी रहेगा तो मैं बढ़ता चला जाऊंगा, मेरे को reservation मिला, मेरा एडमिशन। वहाँ पे आदमी अपना खुद का विकास भी नहीं कर पाता, समाज का विकास भी नहीं कर पाता है। तो आरक्षण का पात्रता क्या है, इसका भी निर्धारण होना चाहिए। किस व्यक्ति को आरक्षण मिलना चाहिए, हैं? क्योंकि हर आदमी को आरक्षण मिलना चाहिए, हैं कि ये नहीं। और अभी हाँ भाई साहब,
मैं एक बात कहना चाहता हूं कि आर्थिक आधार पर आरक्षण होना चाहिए। इसका फैसला ना कि मौर्य जी करेंगे, ना प्रकाश अंबेडकर करेंगे, ना चिराग पासवान करेंगे, कोई भी नहीं करेगा। आर्थिक स्थिति पर आरक्षण होना चाहिए जो सबको जरूरत है आज के समय पे।
जी,
जी देखिए क्या है कि आरक्षण, हाँ मैं डॉक्टर मुनीश कुमार मिश्रा काशी हिंदू विश्वविद्यालय का पूर्व छात्र हूँ। आरक्षण किसी भी दृष्टि से समाज को बांट रहा है। जब तक आरक्षण रहेगा समाज बढ़ता रहेगा और योग्यता जो है उसका हनन होता रहेगा। जाति के आधार पर जब तक आरक्षण होगा तब तक देश विकास नहीं करेगा। अगली
अभी देश विकसित है या नहीं? मैं
अभी विकासशील है। जब तक ये जातिगत आरक्षण चलेगा, जातिगत वोट बैंक की राजनीति चलेगी, तब तक हम आगे विकास नहीं कर पाएंगे। चाहे शिक्षा हो, चाहे चिकित्सा हो, चाहे अ, क्या कहते हैं कि व्यवसाय हो, किसी भी जगह आरक्षण की आवश्यकता नहीं है। व्यक्ति सामर्थ्य है, उसको आगे आने का अवसर मिलना चाहिए।
सर मैं ये कहना चाहता हूँ कि जब जाति के आधार पर ही आरक्षण है तो सबसे पहले जाति को ही क्यों ना ख़त्म कर दिया जाए। जाति अगर ख़त्म हो जाएगी तो आरक्षण ख़त्म हो जाएगा अपने आप पे, लेकिन जाति की बात कोई नहीं करता क्योंकि वो पूरा का पूरा स्ट्रक्चर ही जाति पर खड़ा हुआ है।
कुल मिला के अब जाति ऐसी है कि जाति नहीं, और कुल मिला के जाति आरक्षण खत्म करने की बात तो बहुत होती है, लेकिन अपनी अपनी सुविधा के हिसाब से। जी आप बताइए क्या कहना
जी, ऐसा है कि मेरा नाम इंद्रभूषण है, है ना। हमारे देश का समर्थन किया। आज के डेट में मोदी जी के विचार इस हिसाब से देश को आगे बढ़ाने का कार्य कर रहे हैं हम, या अमित शाह ने आगे बढ़ाने का कार्य।
तो मौर्य जी ने जो किया वो गलत किया?
मौर्य जी ने जो भी किया वो सही था। और ये सामान्य आरक्षण और ये ठेकेदारी में आरक्षण दोनों में फर्क है। इससे गुणवत्ता की खराबी नहीं आएगी, समाज में समानता का भाव आएगा और बराबरी का भाव आएगा।
कुल मिला के कई बार होता ही है कि इनका आरक्षण अच्छा, उनका आरक्षण खराब। अभी हम इस तरीके की बहस में पड़ गए हैं। लेकिन गिरीश साहब, आरक्षण की जब बात मैं समझ नहीं पाता हूं, संघ जो है आपका मातृ संगठन कह लें या पितृ संगठन कह लें या आपकी मर्जी, लेकिन जब मोहन भागवत जी कहते हैं कि इस पर समीक्षा की जरूरत है और मध्य प्रदेश का चुनाव होता है, सपाक्स आपको चुनाव में धराशायी कर देती है, उसके बाद फिर आप नए सिरे से रिकंसिडरेशन करते हैं, फिर उसके बाद अचानक ये फिर से कैसे आरक्षण की बात और एक बिल्कुल नए सोपान पर।
नहीं देखिए, हमारे यहाँ हर बार बैठक होती है और सालाना भी होती है। यह हुआ कि सबका साथ सबका विकास और जिसकी जितनी हिस्सेदारी उसकी उतनी भागीदारी। अब ये जो आरक्षण ठेकेदारी पर है, मैं इस पर स्पष्ट कर दूं, नौकरी का आरक्षण दूसरा चीज़ है। उसमें तो कभी-कभी ये स्थिति होता है कि साहब नंबर के आधार पर हम वैसे आदमी को बना देते हैं जिसे लोगों ने उठाए, लेकिन ये जो है ये शुद्ध रूप से व्यापार टाइप का है।
तो वही तो प्रश्न है कि वो पैसा कहां से आएगा जो पूछा गया था, कैसे वो करेगा सोनभद्र का दलित?
देखिए 40 लाख केवल नहीं है, 1 लाख से शुरू होकर 40 लाख तक है। किसी की हैसियत 1 लाख की होगी, किसी के लाख पाँच हजार होगी। अब अगर हम ये कह दें कि साहब गरीब तो एकदम उसके पास पैसा ही नहीं है, पिछड़ी जाति के पास पैसा ही नहीं है, अनुसूचित के पास पैसा ही नहीं है, इसका मतलब उस जाति का आप बेइज्जती कर रहे हो। इसका मतलब आप करो तो ठीक, हम करें तो गप। मतलब अगर हम करना चाहते हैं तो गलत, आप कर रहे थे तो ठीक। पहले आप हमको कहते थे कि हम कमंडल वाले हैं, अब आप हमको कह रहे हैं कि मंडल वाले हो गए। मतलब आप कमंडल लो, अब आप अगर कमंडल तो लो, हम तो कमंडल भी लिए मंडल भी लिए।
शंकर भैया शंकर भैया जो शंकर भैया जो कह रहे थे कि काकस तोड़ना है, काकस नहीं तोड़ना है। यहाँ पे दलित और आरक्षण के नाम पे भारतीय जनता पार्टी के जो ठेकेदार हैं, भारतीय जनता पार्टी में जिनको पॉकेट में पैसा भरना है, उनके नाम पे ठेका ले, लेना।
भारतीय जनता पार्टी के अगर दलित हुए और वो इससे बन जाते उसमें आपत्ति?
दल, उस दलित को ठेका, उस दलित को ठेका से कोई मतलब ही नहीं रहेगा। ये भाजपा के जो वर्चस्व वाले लोग हैं, उस दलित के नाम पे ठेका लेंगे और अपना पॉकेट भरेंगे।
आपका क्या कहना विष्णु जी?
सारा समस्या झारखंड के हार से उठा है। झारखंड का हार जो हुआ है, इससे दिमाग जो है लोगों का गड़बड़ा गया है। सिर्फ ये फजूला छोड़ करके वोट लेने का बात चल रहा है। सामने दिल्ली का चुनाव है, उसके बाद बिहार का चुनाव है, तो दिल्ली दहलाएगा और बिहार हरा देगा और उत्तर प्रदेश एकदम साफ कर देगा। इनको कुछ होना होना नहीं है, या कुछ कर नहीं पाएंगे। अब जनता जान गई है।
तो वरुण जी, कुल मिला के झारखंड इफेक्ट लग रहा है।
देखिए, ये चर्चा ही दूसरी दिशा में चली जाएगी अगर हम इसको झारखंड की तरफ ले जाएंगे। ये बड़ा गंभीर मुद्दा है। जैसा एक हमारे साथी ने अभी कहा जनता के बीच में कि कम नंबर पाने वाला भी डॉक्टर हो जाता है और ज़्यादा नंबर पाने वाला पीछे रह जाता है, तो यही यहाँ भी माना जाएगा। बार बार मैं आर्थिक भ्रष्टाचार की बात बार बार कर रहा हूँ। अगर कोटे के नाम पर हम किसी को ऐसे आदमी को खड़ा करके उसका फर्म बनवा देंगे और पीछे से बैकिंग करके उसके फर्म को रन कराएंगे, फिर क्वालिटी की बात आ जाएगी कि क्वालिटी में अगर समझौता हो गया, फिर वो काकस टूटा नहीं। काकस तोड़ने के लिए हम अपने साथी चाहेंगे कोई अच्छी कार्य योजना अभी बता दें, जनता भी है। और ये घाट यहाँ पर है, रविदास जी की एक बड़ी तपोस्थली भी है, आप जरा ये भी बता दें कि काकस टूटेगा कैसे, काकस टूटेगा कैसे?
मन चंगा तो कठौती में गंगा, रविदास जी कह के चले गए थे, तो इसके मन चंगा है कि नहीं है आपका, ये बताइए।
देखिए इसका मेन कारण, एक मिनट एक मिनट एक मिनट। देखिए जब कोई नया व्यापारी होता है तो वो मार्केट बहुत अच्छा करता है और पूरी ईमानदारी से करता है। तो ये जो नए ठेकेदार आएंगे ये पूरी ईमानदारी से गुणवत्ता के साथ बनाएंगे। पुराने तो जो लाइन पर है, अब वो जो नए आने तो दीजिए, नया स्वाभाविक रूप से अच्छी क्वालिटी देगा, उसमें कोई भ्रष्टाचार नहीं कर पाएगा, क्योंकि भ्रष्टाचार तो पुराने करके जा चुके हैं।
अच्छा लारी साहब, कुल मिला के मैंने जो बात है कि मेरा आरक्षण अच्छा, इनका आरक्षण खराब, यहाँ पर आरक्षण को लेकर बयानों की एक लंबी लाइन खींची जा रही है, ऐसा दिखाई पड़ा। लेकिन जो एक प्रश्न उठाया जा रहा है, जो थोड़ा गंभीर किस्म से उठाया जा रहा है, कहा जा रहा है कि उनको आगे कर कर उनके पीछे से कर दिया जाएगा, तो वास्तु स्थिति तो अभी भी वही है। अभी एक्स नहीं करता वाई करता, वहां पर मतलब किसी दूसरे समाज से होगा, बस फर्क तो इतना है। लेकिन पहले से ही मेरा जो सबसे प्रश्न था, सैद्धांतिक तौर पर आपको लगता है कि वाकई ये फिजिबल है और समाज के लिए उचित है? क्योंकि ये जानना ज्यादा जरूरी है, फिर इस पे कार्य योजना जब बनेगी तब देखा जाएगा।
नहीं, देखिए फिजिबिलिटी का जहाँ तक सवाल है ना, तो मेरी नज़र में फिजिबल तो नहीं है, क्योंकि ये एक नए तरीके की चर्चा होगी और नए तरीके का एक पूरा एक परसेप्शन बनाने को वो कुल मिला के सियासत का जो मामला है वो ज़्यादा है, फिजिबिलिटी का मामला नहीं है। इससे ठेकेदारी, ठेकेदार बन जाने से और कौन लोग ठेकेदार बनेंगे जिनको ठेकेदारी करनी है। आज भी समाज में वो लोग ठेकेदार हैं और वो जाति धर्म के आधार पर ठेकेदार नहीं है। मैं नहीं समझता जो मजबूत है पैसे से, चाहे वो किसी भी जाति या धर्म का हो, ठेकेदारी कर रहा है और इससे कुछ बहुत बदलाव उसमें आ जाएगा ये नहीं है। लेकिन एक कुल मिला के सियासी ताने बाने हैं और सियासी तानों बानों का रंग क्या होता है वो आने वाले समय में देखा जाए।
वैसे ये बात तो सच है कि ठेकेदारी आमतौर पे, चाहे वो विद्यार्थी छात्र यूनियन, यहाँ काफी छात्र हैं इसलिए मैं चर्चा कर रहा हूँ, छात्र यूनियन से लेकर जिसका जहाँ वर्चस्व होता है वो अपनी दबंगई के दम पर देता रहा है। ई टेंडर हो गए, तमाम चीजें हो गई, लेकिन शायद वो कॉकस टूट नहीं पा रहा है। तो एक नई कोशिश, हम पहले से उसमें सवाल नहीं खड़ा कर रहे, लेकिन सवाल उस पर खड़ा करना इसलिए विपक्ष की तरफ से अगर आ रहे हैं तो हमें उस पर चर्चा करनी है, लेकिन सैद्धांतिक तौर पर वो कितना उचित कितना अनुचित ये देखना पड़ेगा। जी, आप कुछ कहना चाह रहे हैं?
मैं ये कहना चाहता हूँ, मैं ओम शुक्ला हूँ, कांग्रेस पार्टी से कार्यकर्ता हूँ। मैं बस एक बात ये कहना चाहता हूँ कि आरक्षण तो आज तक किसी ने मिटा नहीं पाया और वो मिटा भी नहीं पाएंगे। ये मुद्दा भटका रहे हैं कि ये ले आए, इतने इतने माहौल गर्म है वो भटका दिए। लेकिन एक बात ये कहने का है कि जो भी ठेकेदार, बड़े बड़े ठेकेदार जो शुरू से लेकर अब तक बैठे, चाहे जितने साल से बैठे हों, क्या यदि आरक्षण ले आएंगे तो क्या वो अपने नौकर, अपने ड्राइवर के नाम से क्या घोटाला नहीं करेंगे? ये तो एक आर्थिक भ्रष्टाचार की तरफ जा रहा है। मेरा बस यही कहना है कि ये आर्थिक भ्रष्टाचार है और इस पर सरकार के जो बड़े मिनिस्टर हैं वो अपने छोटे पिछड़ी जातियों को लेकर के उनका फ़ायदा उठा करके उनके नाम से टेंडर डालेंगे और इसमें पूरी तरीके से भ्रष्टाचार होगा। बनारस में आप खुद घूम के देख।
कुल मिलाकर चिंता यह है कि नौकर और ड्राइवर के नाम पे ये सारी व्यवस्थाएं शुरू हो जाएंगी, ये चिंता तो
है ना। ये चिंता अगर इनका है तो ये इस चिंता पर पूरी तरीके से हमारी सरकार खरी उतरेगी और होने नहीं नहीं, इस पर पूरी समीक्षा होगी।
कैसे?
और समीक्षा आपको बता दें ईमानदारी पूर्वक
समीक्षा तो अभी तक गिरी साहब उसकी भी नहीं हुई है। जो कहा था संघ प्रमुख ने कहा था कि समीक्षा आरक्षण की करनी चाहिए, उसकी समीक्षा शुरू हो गई क्या?
ना, उसी को लिए हम उठाने की बात है ना कि जो वास्तव में आर्थिक रूप से कमजोर गरीब लोग हैं, आखिर कब तक उनको हम दबे कुचले बनाए रहेंगे। हम अगर ये बात करते हैं तो सबको बुरा लगता है, लोगों को लगता है कि साहब फॉरवर्ड के साथ साथ अब ये बैकवर्ड वोट भी ले लेंगे, अनुसूचित भी वोट ले लेंगे। चिंता इस बात का। अभी विष्णु दयाल जी ने कहा झारखंड की बात, एक झारखंड का विधायक
परिचय, परिचय।
मेरा नाम कैलाश वर्मा है। मैं ये कहना चाहता हूँ कि जितने लोग आरक्षण पे पहली बात कर रहे हैं, पहली बात कि आरक्षण क्यों लाया गया? प्रतिनिधित्व देने के लिए। और अगर हम ये लोग विभिन्न विभिन्न विषयों पर बात करें, पहली बात कि केशव मौर्य जी ने एकदम गलत बात की है। दूसरी बात कि सिनेमा जगत का उन्होंने कहा कि हम वहाँ पे आरक्षण देंगे जहाँ संभव नहीं है ठेकेदारी में।
क्या क्या गलत बात?
सिनेमा जगत देख लीजिए, ये सब शिक्षा उक्षा आप लोग छोड़ दीजिए, सिनेमा जगत में आरक्षण नहीं है एक बात, लेकिन वहाँ वहाँ पूरा एक नेक्सस है, ठीक है। तो एक चीज़ तो ये है कि जाहिर सी बात है कि जहाँ आरक्षण नहीं वहाँ लोग पकड़ बनाए। वहाँ पे अगर सरकार चाहे कहीं पे भी जहाँ हम कह रहे हैं कि नेक्सस बना है, सरकार चाहेगी समाज चाहेगा तो टूटेगा, लेकिन टूटेगा। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि जहाँ पे जरूरत है, हमको जीने के लिए क्या चाहिए? प्राणवायु चाहिए, पानी चाहिए, भोजन चाहिए, तो ये सब कुछ जरूरत है। लेकिन ये बताइए,
मैं जो दरअसल आप विषयांतर कर रहे हैं, दरअसल होता क्या है कि कई बार जो आपने कहा कि सिनेमा में आरक्षण नहीं है, चैनल्स में आरक्षण नहीं है, लेकिन जी
मेरे कहने का मतलब, मेरे कहने का मतलब कि जो मूलभूत सुविधाएं हैं उस पे सबका अधिकार होना चाहिए, लेकिन जो चीज जो करने में संभव नहीं है, आप गधे से मकान बनवाएंगे।
नहीं, गलत बात है ये। पहली बात पहली बात तो पहली बात तो पहली बात तो इस तरीके की शब्दावली अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप काशी का अपमान कर रहे हैं। पहली बात तो ये है, ये बिल्कुल आप नहीं कर सकते, बिल्कुल आपत्ति, मैं ABP Ganga की तरफ से आपत्ति जता रहा हूँ, पहली बात बिल्कुल, बस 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 ठीक है जी।
देखिए, एक जो सबसे बड़ी समस्या जो है सारे विपक्षी पार्टियों का क्या है कि भारतीय जनता पार्टी की जो राष्ट्रवादी सरकार है, जो भी कार्य करती है अच्छा, उसका केवल इनको केवल विरोध करना है। चाहे हम reservation की बात करें, चाहे हम सीएए का बात करें, चाहे हम राष्ट्र करें, केवल विपक्ष को विरोध करना है और भारत माता का विरोध करना है। इन विपक्षियों पे हमें शर्म आना चाहिए, ये भारत माता के दुश्मन।
ये तो ये तो वो सरकार है जिस सरकार में मुख्यमंत्री का विरोध उप मुख्यमंत्री करता है और उप मुख्यमंत्री का विरोध।
ये बताइए, मोहन भागवत जी कहते हैं आरक्षण की समीक्षा और केशव प्रसाद कहते हैं कि आरक्षण होना चाहिए, लेकिन कलराज मिश्र उनका हाथ पकड़ के झटक देते हैं। कैसे ये समानता की बात करते हैं?
नहीं है, ये वही लोग।
कुल मिला के विरोध करना है, सिर्फ विरोध करना है जो कहा जा रहा है।
नहीं, ऐसा बात नहीं है। जनता देखी है, जनता देखी है कि 370 के मुद्दे पर बहन जी ने समर्थन किया। यदि राष्ट्र और देश की बात आएगी और सही बात रहेगा तो माननीय बहन
जी विष्णु कहता हूँ, समर्थन के बारे में कहा जाता है, कांग्रेस के बड़े नेता हैं दिग्विजय सिंह, उन्होंने कहा था हमारे पास माँ है और वो माँ सीबीआई थी। आजकल तो सीबीआई के पिताजी ईडी भी हो गए हैं, तो सीबीआई और ईडी का तो इफेक्ट नहीं था।
हम अपनी बात करेंगे, अपनी पार्टी की बात करेंगे करेंगे, न कि हम गैरों की बात करेंगे। यदि आप निश्चित तौर पे दिल और दिमाग खोल करके जनता के हितों की बात करेंगे तो हम आपके साथ हैं, लेकिन सही रही, सही मायने में आप उस चीज को जमीन पे उतारेंगे तब हम आपके साथ हैं और सही बात होना चाहिए।
जी राय साहब,
जो ये जहाँ तक जहाँ तक के, keshav prasad maurya जी की बात है, निश्चित तौर पे जैसे keshav prasad maurya जी जो बोले हैं, जब भारत का जो आज के प्रधानमंत्री है, जो ये प्रधानमंत्री जब बोलता है कि मैं नीच हूँ, तो वो खुद आरक्षण की बात तो प्रधानमंत्री कर, माने नीचता की बात और दिखाना कि हम नीच तबके के हैं, ये बात करना प्रधानमंत्री जब करता है तो केशव मौर्य जी उसका अनुसरण कर रहे हैं।
देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि जो लोग ये कह रहे हैं कि ठेकेदारी में आरक्षण, मुझे लगता है कि बिना समीक्षा किए, बिना अनुसंधान किए किसी भी क्षेत्र में आरक्षण को बढ़ावा देना बिल्कुल गलत है। साथ ही साथ मैं बताना चाहता हूं कि ये आरक्षण जातिगत भेदभाव को मिटाने के लिए हुआ था, लेकिन गरीबी और बीमारी, सॉरी, गरीबी और बीमारी बिना किसी, अ, जाति को देखकर नहीं आती है, वो किसी भी जाति पे आ सकती है। तो आरक्षण जो है जातिगत।
तो वरुण जी, कुल मिला के देखिए, जब भी हम चर्चा कर रहे थे, चर्चा शुरुआत होती ठेकेदारी में होना नहीं चाहिए, लेकिन चर्चा जब थोड़ा वृहद विषय पे चली जाती है और काशी में चर्चा हो रही, जोश स्वाभाविक है, ठंडी भी जोश पे कुछ कर नहीं सकती, खैर। लेकिन ये आरक्षण होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, क्या इस तरफ वाकई सही समय आ गया? मोहन भागवत ने जो कहा था उसका अब सही समय आ गया?
देखिए, अगर जनता सबसे एक अच्छी बात जो निकल करके आई, चाहे किसी, किसी भी दल, दल से जुड़े लोग हों, किसी दल के समर्थन में हो, लेकिन एक बात की चिंता सबने जाहिर की कि आरक्षण की एक, एक व्यवस्था को ऐसी व्यवस्था मत लागू कर दीजिए कि आदमी हीन भावना का शिकार हो जाए। और आरक्षण दिया गया अगर कि कमजोर तबकों को उठाने के लिए, न कि आरक्षण इसलिए दिया गया कि आर्थिक अपराध का स्रोत बना दिया जाए उसको। इसलिए बाकी रह गए विषय विषांतर, तो चूंकि चर्चाएं जब चलेंगी तो कहीं ना कहीं, अ, विषय विषांतर लोग करने वाले भी रहेंगे, इसलिए ABP Ganga को हम लोग इसलिए साधुवाद देंगे कि स्वस्थ चर्चा आपने कराया, इसलिए हम साधुवाद देते हैं।
ठीक है लारी साहब, मैं जल्दी से आपसे समझना चाहूंगा इस बात को, क्योंकि देखिए विषयांतर तो स्वाभाविक है, जो बात वरुण जी कह रहे हैं मैं बिल्कुल सहमत हूं इस बात से, लेकिन क्या ये आरक्षण का ये जो नया मुद्दा आया है, इसका राजनीतिक प्रभाव या दुष्प्रभाव कुछ पड़ सकता है?
निश्चित रूप से देखिए, अगर आप हम लोग बिहार से शुरू करें तो बिहार में आरक्षण के मुद्दे ने बीजेपी को कहाँ पहुँचाया, संघ प्रमुख के बयान को किस तरह आगे बढ़ा और वहाँ क्या स्थिति हुई। तो ये जो नया शिगुफा है वो अभी लगभग ढाई साल या ढाई साल से कुछ कम यूपी के चुनाव हैं और अभी बिहार और दिल्ली के चुनाव होने वाले हैं, तो इसको किस रूप में देखा जाएगा, ये इसके नेतार्थ क्या राजनीतिक निकाले जाएंगे, ये इसका वो हमें जरूर देखना चाहिए। मुझे ये लगता है कि ये अभी शुद्ध रूप से शिगुफा है, आने वाले समय में ये यूपी में धरातल में अगर पहुंचता है तो बाकी स्टेटों में भी ये आरक्षण का स्वरूप क्या होगा, ये बड़ा इंतजार का।
आपसे यही पूछा था कि कुल मिला के आपके पास क्या रोड मैप है, वो कह रहे हैं साफ साफ शिगुफा है, वो तो किसी राजनीतिक दल से है नहीं। और यहाँ पर भी जो लोग मौजूद हैं, जो समर्थन में भी हैं, वो भी विश्वास नहीं कर पा रहे। बाकी खैर आरक्षण के पक्ष और विपक्ष की तो बहस सनातन चली आ रही है, उस पर तो अलग चर्चा।
न रोड मैप Rajkishor जी बहुत जल्दी आप जनता के सामने भी आएगा, लेकिन आपके इस डिबेट से एक अच्छी चीज़ आज निकल के आ गई कि केवल और केवल भारतीय जनता पार्टी इसके पक्ष में है। जो समाजवादी पार्टी, कांग्रेस पार्टी, बहुजन समाज पार्टी, जो लोग आज तक आरक्षण की मांग करते थे, अब कम से कम वो आरक्षण के विरोध में आ गए। ये हम इसके लिए आपको बधाई देते हैं कि आज ये सारे लोग विरोध में हैं और हम पक्ष में आ गए हैं।
इसकी गिरी देखिए, भारतीय जनता पार्टी व्याख्याएं बहुत अच्छी कर लेती है, वो यहाँ भी कर दी। अब उन्होंने आपको एक मोहर लगा दी कि आप इसके खिलाफ हैं, हैं आप?
ये केवल प्रयोगशाला लाते हैं, जीएसटी लाएंगे वो प्रयोगशाला प्रयोग करेंगे। नोटबंदी वही तो, लेकिन फायदा क्या हुआ उसका?
जीएसटी तो लागू हो गया,
जीएसटी का क्या फायदा हुआ?
पर वो तो देखिए राय साहब, राय साहब जीएसटी तो आप भी लागू करना चाहते थे।
कर ले रहे हैं। नो, नोटबंदी लाए, पहले कहे कि भ्रष्टाचार खत्म हो जाएगा, फिर कहे कि नक्सलवाद खत्म हो जाएगा, फिर कहे कि आतंकवाद।
मिला के मुझे लगता है, मैं दरअसल काशी में जब भी आओ तो एक कालातीत शहर है जहां पर समय से भी पुराना शहर है, तो समय जैसे रुक जाता है। कैसे इस सर्दी में भी वक्त गुजरा नहीं पता चला, और हमारे पास वक्त इतना था। यहाँ काशी की जनता को जो यहाँ रविदास घाट पर मौजूद थी, उसका बहुत बहुत साधुवाद, आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने यहाँ पर इस सर्दी को भी मात दी, और हमारे सारे पैनलिस्ट को कि जो बिल्कुल उन्होंने यहाँ पर इस सर्दी में खुले में खड़े होकर चर्चा की, संवेदनशील चर्चा की और कुछ काम की बातें निकली। और आज की राजनीति में बस इतना ही। कल फिर हम हाजिर होंगे काशी से ही, इसी जगह से, काशी के किसी दूसरे स्थान से हम रहेंगे सियासत की नई इबारत लेकर। तब तक आप देखते रहिए ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।